यो व्हाट्सअप ओजीस, कैसे हो, क्या हाल चाल भाई? मैं पिछले काफ़ी दिनों से देख रहा हूँ सीन में काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग हो रहा है। कभी Honey Singh जाकर इंटरव्यू में, पॉडकास्ट में Badshah, रफ्तार, लिल गोल इन सब की बातचीत कर रहा है और सबको इतने खतरनाक रिप्लाई दिए। स्पेशली है ना रफ्तार को एक्सपोज कर दिया कि भाई रफ्तार जब मिलता है तब तो पैरी हाथ लगा देता है और जब मिलता नहीं 6-7 महीने और फिर गाना निकाल देता है। और उसके बाद Badshah की भी बात हुई। Honey Singh भाई देखो, पहले तो अब तक हमको देखने को मिल रहे थे रिप्लाई Badshah की तरफ से। कभी Badshah भाई गाने में बोल देते थे कि कम बैक नहीं हो रहा। उसके बाद Badshah भाई ने डाकू गाने में पोक किया था कि दो दो बार मैंने इनके करियर बना दिए। और अब जब फाइनली Honey Singh भाई उन सब चीज़ों का रिप्लाई करने पे आया है तो Badshah भाई स्टेप बैक कर गए हैं। Badshah भाई बोले कि मेरे लिए तो वो भाई था, मतलब मैं ये सब चीज़ें ख़त्म करना चाहता हूँ। I think शायद Badshah भाई को हेट ही इतनी मिल रही है, शायद Badshah भाई उस हेट को टॉलरेट नहीं कर पा रहे, उस हेट को है ना थोड़ा डाउन करने की वजह से ये सब कुछ कर रहे हैं। मेरे को नहीं पता, ये सब कुछ जनता के ओपिनियन है जो जनता हर दिन कहती रहती है। और स्पेशली है ना मतलब अब तो मज़ा आना था अगर आप दोनों की सच में कोई लड़ाई है, अगर आप दोनों सच में एक दूसरे से है ना इतनी आजकल जेलस करते हो तो आप दोनों लड़ो, है ना, दोनों लड़ो, मतलब प्रूव करो कि है ना लोगों को तो फुद्दू मत बनाओ कि यार ये नहीं है वो नहीं है। लोग फिर है ना लड़ते मर जाएंगे। लोग कहते हैं Honey Singh सही है, कोई कहता है Badshah सही है। सो अब तो मतलब Honey Singh भाई का इंटरव्यू देखकर मेरी रिस्पेक्ट थोड़ी सी प्लस हो गई है Honey Singh भाई की तरफ, क्योंकि यार एक बंदा ना जिसको रफ्तार भी बोल रहा था और भाई ने जब वो बात बताई ना कि मेरे को जब मिला था तो मेरे गोडे पे हाथ लगाया था और बाद में जाके गाना निकाल दिया, ये सब कुछ सुन के ना रिस्पेक्ट प्लस होगी ऑटोमेटिकली मेरी Honey Singh भाई को लेकर। और अभी रिसेंटली Badshah का भी पॉडकास्ट हुआ है, Honey Singh भाई का इंटरव्यू आप सब लोगों ने देखा ही होगा। उसमें जो जो बातें हुई भाई ने काफ़ी कुछ बातें की और फिर अगले दिन ही Badshah भाई पॉडकास्ट करने पहुंच गए। अब देखते हैं, ये सब कुछ प्री प्लान्ड लग रहा है मेरे को तो कि हाँ सब कुछ पहले उसका पॉडकास्ट आएगा फिर तू भी करके आना, ये सब कुछ। चलो देखते हैं Badshah भाई क्या बात कर रहे हैं, आ जाओ।
What is happening with Honey Paji? Because I saw you recently Graphic Era में you try to let go of things.
यार वो मेरी पर्सनल उसके लिए था।
आप अपने हल्का कर रहे थे खुद को।
हाँ, मतलब एक चीज़ मैं साथ लेके चल रहा हूँ, you know, it's like carrying around extra baggage. We were talking about distractions, right? This was one of the distractions कि why do I need this, why do I need any of this, especially after such a
Illustrious career.
also कि जो हुआ था वो 10-12 साल पहले हुआ था यार। 10-12 साल में तो मुझे प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट सॉल्व हो जाते हैं।
ओके ओके।
सही।
सो फाइनली है ना Badshah भाई को रियलाइज़ हो गया कि यार इतनी पुरानी बातें हैं और हम 2024 में आके खींच रहे हैं।
तो ये तो
भाई ये तो तब भी सोचना चाहिए था ना I think, जब आपने गाने निकाले थे, जैसे डाकू गाने में शॉर्ट दिए थे, उससे पहले गॉन गर्ल गाने में शॉर्ट दिए थे। I think ये बात अगर तब सोच लेते तो शायद इतनी हेट ना मिलती।
एक खुद ही एक मेंटल मैंने वो बना रखा है, हो गया जो हो गया। I think he is also human. I think उस टाइम बंदा इवॉल्व होता है, हर दिन, हर साल, हर हफ्ते इवॉल्व होता है। उस टाइम पे जो चीज़ें हुई थी, let them not dictate me or my actions today, that will be so foolish. मेरा विजन कुछ और मैं I am bringing myself down to such a level कि मैं ये इस ग्रज को या इस एनिमोसिटी को मैं नर्चर करना चाहता हूँ। क्यों? <laughs> क्यों?
क्यों? हाँ, राइट, हाँ,
एग्जैक्टली क्यों? जाने देना। Clean, it's
okay, Badshah भाई बोल रहे कि मेरे दिल पे आना था पिछले लंबे समय से और मेरा फोकस कुछ और है, मैं कुछ और करना चाहता हूँ। सबको बताना Badshah भाई का लाइक कुछ बड़ा करने का मन होता है, जो भी बड़ा सुपरस्टार हो उसको होता है कि मैं ऊपर से ऊपर करता जाऊँ, आगे बढ़ता जाऊँ। तो जब हेट मिलती है तो फिर आर्टिस्ट को थोड़ा सा है ना लाइक फ़र्क पड़ता है। कभी लोग कहते हैं कि कमेंट जो लोग करते हैं उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन फ़र्क एक्चुअली में पड़ता होता है और I think वही रीज़न है। लेकिन यार मेरे को एक चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं आई कि Badshah भाई को अब स्टेप बैक नहीं करना चाहिए था, क्योंकि अब Honey Singh भाई सामने से रिप्लाई कर रहे हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, सीधी बात, अब Honey Singh भाई ने हर इंटरव्यू में बोल दिया, ऐसे बोल दिया मेरे लिए वो क्लाइंट था, मेरा कोई भाई वाई नहीं था। तो अब वो सब चीज़ें आपको बतानी चाहिए ना लोगों को आकर, ना कि आप बोलो कि यार वो था ख़त्म हो गया, चलो ठीक है, रिस्पेक्ट है। ये तो कोई सेंस नहीं बना। इसका मतलब तो वो है कि जो बंदा अब सही है वो बोल रहा है, जो बंदा झूठा है वो उसकी बोलती बंद होगी। मेरे को तो ऐसा ही कुछ लग रहा है
just a moment.
Right,
And मेरे लिए वो मोमेंट था। And I was like, there were so many people, there were so many children, and you know, in a way एक मैसेज था कि let go of things जो तुम्हें परेशान करती हैं। तो मेरे लिए वो एक था time. So it was a personal redemption for me कि अनबर्डनिंग है यार,
या अनबर्डनिंग है ना, क्योंकि भाई ग्रजेस का ना क्या
भाई। यार Badshah भाई का इतना ऊपर लेवल ऑलरेडी हो चुका था, तो Badshah भाई क्यों ही वो सब चीज़ों को मतलब कर रहे थे फिर, कि आपको पता था आप इतना मतलब अच्छा लाइफस्टाइल आज की डेट में आपका, इतना आप नाम कमा चुके हो, आप अपने लीग में काम करते ना, फिर ये सब करने की ज़रूरत ही नहीं थी भाई। अगर करने लगे हो तो करो, फिर तो फिर पीछे नहीं हटना।
होता है, आपका एक हिस्सा वहीं फंसा है उसी आग में।
फंसा रहता है, फंसा रहता है।
हाँ, उसी आग में फंसा है। हाँ,
और मैं एक इंसान हूँ, मेरे को रियलाइज हुआ मैंने यार किसी चीज़ का ग्रज नहीं रखा किसी से भी। ये ग्रज क्यों पाल रखी है मैंने, क्यों पाली हुई है?
क्यों पाली हुई है?
लोगों की वजह से। The noise, you know,
Because people enjoyed it.
it was always in my face ना, मतलब आप जो देखते रहते हो आपको सबकॉन्शियसली इफेक्ट करता है। But then I was like, and then I realize कि किसी ने जोड़ने की कोशिश ही नहीं करी,
किसी ने नहीं करी,
किसी ने नहीं करी।
भाई कौन करेगा यार, खुद ही जुड़ना पड़ता है।
I don't know if my fans were happy about it or not. A lot of were happy, a lot of them were happy, a lot of them were like, भाई हम आपके लिए, you know, we fought for you, ये क्यों किया, which I understand.
right.
But this is for my mental peace. This is for the vision that I have. This is for the greater vision as that I have as an artist. Like I have कुछ और है मेरा सपना। मेरा सपना लड़ाइयाँ करना नहीं। Beef shots is different. Subliminal shots is different. That's a part of the culture.
अब मेरे को नहीं लगता यार Badshah भाई की तरफ से हमको कोई भी रिप्लाई देखने को मिलेगा, और मिलना भी नहीं चाहिए। मतलब ये नहीं कि अब यहाँ पे ये बोल दिया उसके बाद फिर से रिप्लाई हो जाए, ये चीज़ अब नहीं एक्सपेक्ट करता मैं।
Right.
कि मैं तेरे से बेटर हूँ, वो तो है ही।
अभी मेरे को एक चीज़ पता है, एक चीज़ मेरे को पता है, अभी Honey Singh भाई बहुत लेने वाले हैं, सबकी सबकी लेंगे, क्योंकि अभी Badshah ने स्टेप बैक कर लिया।
To
अब देखना Honey Singh भाई Badshah की भी बहुत ज़्यादा लेंगे। और अब Badshah भाई ने ये बोल दिया कि मैं कुछ नहीं बोलूँगा ना, मतलब चीज़ें ख़त्म है मेरी तरफ से, लेकिन <laughs> अब Honey Singh भाई लेगा।
give it so much importance is not, you shouldn't do it.
या
And I think this is a beef or beef that has lived in you for the entirety of your career roughly ना, after the first.
Yeah, almost.
हाँ, मेरे को ऐसा भी लगता है भाई, जब आपके साथ किसी के साथ भी
But it has also, it has been a motivation for me.
Exactly, जब आदमी का करियर इनजस्टिस के साथ शुरू होता है ना भाई, तो भगवान उस पर स्पेशल आंख लगाते हैं कि तू देख।
अब ये भी सब्जेक्टिव है ना, आपको इनजस्टिस लग रहा है
हाँ सही बात है। मतलब देखो भाई पर्सनली, हाँ, वो ग्लोबली कुछ भी होता रहा है, लोकली मेरे मन में तो मेरे को ऐसा लग रहा है ना।
पर्सनली। हाँ, पर्सनली ये होता है। हाँ हाँ हाँ, एक वो है कि ये आग है, मेरा फ्यूल था ये।
हाँ,
And then I was like कि तो फ्यूल से ही ज़्यादा अब ये it's turning into a tumour, you know, it's ये है मेरे अंदर बस जस्ट
hate में चली गई चीज़ें।
ये बदबू मार रहा है कमरे में अब ये।
हाँ कि क्या है, कोई भी मैं why am I letting something in the past dictate my present and my future?
And you think you're psychologically over?
A lot of it, a lot of it, a lot of it.
Yeah.
कुछ ना कुछ तो रहता ही है ना, सामने आ जाता है।
Right. Right. And some of it, हाँ, some of it will still trigger you, but most of it you can look at and be like, कोई फर्क नहीं पड़ता.
Major नहीं, like I don't let my actions be affected by that now.
Right.
It's very mutually exclusive from that now.
And you think a fight can end from one side? आपने अपनी तरफ से उसको जाने दिया तो वो बात खत्म हो गई,
मेरे लिए ख़त्म हो गई।
आपके मन में नहीं है।
मेरे मन में मेरे को नहीं लड़ना, मेरे को जवाब नहीं देना, मेरे को तवज्जो नहीं देनी। सबकॉन्शियसली you, जहाँ ये चीज़ आपके एक्शंस को अफेक्ट करने लग जाए, मतलब ये आपके अंदर है, तो अब नहीं है मेरे अंदर। Because
right, ठीक है भाई, कहीं ना कहीं ऐसा भी लग रहा है अब ये पूरी जब अब तक की क्लिप देख के ये भी लग रहा है कि Badshah भाई मतलब बहुत मैच्योरिटी से बात कर रहे हैं, उनकी मैच्योरिटी बोल रही है, उनका तजुर्बा बोल रहा है यहाँ पे, है ना, मतलब Badshah भाई नहीं बोल रहे।
और ये सब चीज़ें लाइक मेरे को ऐसा लग रहा है कि यार कि Badshah भाई भी अपनी जगह पे ना सही हैं, क्योंकि उनको पता है यार कि यार अब ये चीज़ें नहीं करने आए हम, हमारा विज़न कुछ और है, हम एक बड़े आर्टिस्ट बनने आए थे जो आजकल लाइक Badshah भाई ने प्रूव कर रखा है भाई, is going big every day, मतलब अच्छा काम कर रहा है। तो हम भी यही कहते हैं भाई, हर सिंगर को लोग कह देते हैं कि ये यूट्यूबर भी लड़ाते, लेकिन अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो हम उसको अप्रिशिएट करते हैं कि भाई आप अच्छा काम करो, क्या ज़रूरत है ये सब कुछ करने की। लेकिन जब आप करने लग गए हो फिर स्टेप बैक करते हो, फिर एक अलग चीज़ बन जाती है। इसलिए मैं पोक कर रहा था पूरी वीडियो में कि यार ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, बट ठीक है, अगर आपको लगता है कि आपको मतलब ये चीज़ें ख़त्म करके कुछ आप बढ़िया कर सकते हो तो करो भाई, बेस्ट ऑफ लक है हमारी तरफ से, किसने रोका है। इवन दो मैं तो ये चाहता हूँ कि जितने Honey Singh के फैंस भी हैं वो भी आपकी सपोर्ट करें, ताकि अपना इंडियन म्यूज़िक और भी ज़्यादा बड़े लेवल पे हो जाए। सारे लोग हैं ना सुनते तो गाने सब लोग हैं, लेकिन सपोर्ट लाइक लोग है ना वर्चुअली मज़े लेते हैं गालियाँ निकाल के ये सब करके, लेकिन सुनते तो वो भी Badshah के गाने होंगे ही।
I can feel it. अब मेरा जो काम है वो it's not ridden with that. मेरे एक्शंस हैं, मेरा कुछ भी है professional, it's I feel it, you feel it ना।
Right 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 right, that is the ultimate test भाई, कि आपके मन में क्या है, है ना।
हाँ हाँ,
हाँ हाँ हाँ, वो तो दुनिया तो कुछ भी बोलती रहेगी
आपको खुद फील हो जाता है। अच्छा, let bygones be bygones now.
कि अब ये जा चुका है। Right.
ये थी ना बातचीत Badshah भाई की तरफ से पहले, और इसका सेकंड पार्ट भी मैं जल्दी अपलोड करूँगा। और मेरे को नहीं लगता यार कि अब इनकी सुलह भी हो जाएगी, लेकिन अगर कहीं मिले तो है ना दोनों खुलकर मिलेंगे, क्योंकि अभी Badshah रिस्पेक्ट शो कर रहा है। Badshah भाई ने खुद बोल दिया कि भाई मेरी तरफ से अब कुछ भी नहीं है, सब कुछ ख़त्म है टोटली, है ना। Badshah भाई ने अपनी तरफ से ख़त्म कर दिया। अब देखना है कभी है ना Honey Singh भाई से भी ये सवाल तो बार बार पूछा जाएगा कि क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, लेकिन शायद ही कभी अब इनकी सुलह हो पाए या कुछ भी है ना, हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन अगर फैंस लोग है ना सपोर्ट करेंगे एक दूसरे के फैंस को, है ना, अगर जो Honey Singh भाई के फ़ैन Badshah को हेट देते हैं वो अगर हेट देनी बंद कर देंगे तो Honey Singh भाई भी फॉर श्योर सोचेंगे, दोनों लोग है ना आपस में मिलेंगे तो तब इनकी यूनिटी हो सकती है। अगर लोग बीच में फ्यूल डालते रहेंगे हम जैसे, फिर मुश्किल है। इतना तो मेरे को भी सेंस है, इतना तो मेरे को भी समझ आ रहा है। बाकी आपके ओपिनियन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मिलते हैं किसी और वीडियो में।